नमस्टार दोस्तों मैं प्रितिजव लिवास तब अक्सर देखा जाता है कि जो कम उम्र के बच्चे होते हैं उनका हमेशा साधी सुधा, महिलाई या फिर पुरूज네 GOP 1990 अक्सर देखा जाता है कि वह उनके आकर्षण पर बहुत जाडा फिदा हो जाता है जिससे कि उन्हें लगता है कि वे ही जीवन में उन्हें चाहिए तो आज जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है क्योंकि ऐसा इसलिए होता है कि जब भी हम किसी से मिलते हैं और उनसे घुला मिलना शुरू करते हैं तो उनकी बातों में या फिर उनके आकर्शन से उनको लुभाना आहसान हो जाता है उन्हें ये लगता है कि जीवन में उन्हें जो अब मिला है फेह अगे जाके क्या मिलेगा या नहीं मिलेगा या फिर आगे जाके ऐसा कोई उनका चाहने वाला होगा जो उन्हें अभी पसंद करता है अगर आपके गुरों की कोई जादा तारिफ करते और आप तिखने में अच्छे लगते हो तो आपकी तारिफ करने वाला बैक्ती जादा अच्छा लगने लगता है आपकी बारे में सोचने वाला वैक्ति आपको ज़्यादा अच्छा लगने लगता है जिसकी वज़ा से आप ये नहीं देखते कि वह शादी शुदा है या फिर आपसे बड़ा है सिर्फ आप उसकी तरफ आकरशित होते हुए चले जाते हैं जिससे कि आपको जीवन में ये लगता है कि ये ही वैक्ति है जो मेरी परवा करता है और ये ही वैक्ति मेरे जीवन में आना चाहिए फिर चाहें वह वैक्ति शादी शुदा हो लेकिन उसके लिए वैस सोचते हैं कि इससे दूसरा नहीं वही वैक्ति चाहिए तो हमेशा जो बच्चे कम उम्र के होते हैं वहे उन चीजों को नकारतमता के साथ सकारतमता को मिक्स करके चलते हैं वहे उसके पीछे क्या चल रहा है ये नहीं चलता उसके मांसिक इस्तित ही इस तरह की हो जाते हैं कि उसे हमेशा वही वेक्ति जादा लुभाने लगता है जो वेक्ति उसके केर करता है और केर करने के साथ साथ उसके उपहार दे या फिर उसके गुणों की तारीफ करे और उसके गुणों के बारे में उसे बताए पारण होता है किसी शादी शुदा की तरफ आपरशित होने का मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले जब तक के लिए मैं प्रिती स्रीवास्ता पाप से इजाज़त लेती हूं